नमो नमह सच्चिदानंदर उपाय विश्वोध पत्यादि हेतवे तापत रयविनावसाय स्रीकृष्णाय वयम्नुमह ओम नमो भगवते नित्यानंदाय भगवान नित्यानंद अब गणशपूरी जो गनेश्पूरी वाले जो नित्यनन्द बाबा थे वो भक्तों को मार्क दर्शन देते थे बर उनकी जो भासा थी वो क्या है वेद वाक्या जैसी थी अम्रमास में ऐसे छोटे छोटे वाक्या बोलते थे तो समझ में नहीं आता था तो एक मित्र ने मुझी एक बुक दिया ह जैचे अंतर बाहिय काया पलट करुण टाकता असे नहीं सांगनात येते या विशेवर बोलतानी बाबा सांगता देखो बाबा का वाक्या कैसा है देखो गुरू काय देतो गनान वैराग्या देखो अभी जो गुरु है आप बराबर सुन रहे हैं गुरू जो सिश्य को द तो ऐसे मित्र लोग को मालूम पड़ेगा कि वो गुरू रहेगा तो रामाइन की बात करेगा महा भारत की बात करेगा कुंडली दी शक्ति की बात करेगा ऐसी बड़ी बड़ी बाते लंबी चोड़ी बताएगा तो बाबा ने बताया कि गुरू काय देतो वो शिश्यों को गुरु क्या देता है तो बता है गनान अभी गनान क्या है देखो लोग मेरे पास आते हैं और मुझे पूछते कि गुरु जी ये जो हम लोग यूटूब माता जो है हमको दे रहे हैं तो बहुत कुछ दे रहे हैं उसमें से क्या ग्रहन करें तो मैं बताता हूँ जानने की जि देता है मतलब आपका जो अग्यान है उसको दूर कर देता है तो अग्यान क्या है मैं ये शरीर हूं वो अग्यान है फिर आपके पास कितना भी ज्यान होने दो शरीर के अनुसंदन से इफ ये एंजिनियर इफ ये डॉक्टर तो आपके पास जैसे कॉंटम फीजिक्स का भी ज ग्यान क्यों नहों वो शुक्ष्म ग्यान है तो यह ग्यान है वो आत्मा का ग्यान नहीं है इसलिए गुरु लोग बताते हैं कि आत्मा का ग्यान ले लो तो आपको यह जो सौठ है खिप्रम भवति धर्मात्मा यह आप कोई सची गुरु के पास चले गए तो गुरु जादा बात नहीं करता है, वो ही बता देता है कि आप ये शरीर नहीं हो तो ये ज्ञान है, देखो information होता है information एक माहिती होती, information रहती है फिर वो जब आपको मालूम पड़ता है तो वो knowledge में convert होती है और वो ज्ञान में रुपान्तर होती है, ज्ञान जो रहता है वो फिर wisdom में रुपान्त information, knowledge and wisdom ऐसे जो information माहिती है आपके पास फिर उसका ज्ञान में रुपान्तर होता है फिर बोध होता है तो क्या आपको बोध हो चुका है आपको मालूम हो चुका है कि मैं शरिर नहीं हूँ मैं शुद्ध, बुद्ध, मुक्त, पूर्ण और पवित्र आत्म हूँ यदि आपको ये ज्ञान हो चुका है तो आपके लिए साजना पूर्ण हो चुकी है तो ये ज्ञान गुरु देता है फिर दूसरा शब्द बाबाने बोला है बात है व्यावार के लिए मगर धन की तुरुषना है जितना धन है और प्रयात्न करने से जिन मिलता है उसे में आप खूस है तो बराबर है मगर यदि उससे आपको बैचे नहीं हो जाती आपको रात को निंद नहीं आती है कि मुझे इतना धन चाहिए इतना धन चाहिए तो बाबा उसका विरोध करते बाबा बताते कि जो है उसी में संतोस करो और ऐसा नहीं कि आप काम धन्दा छोड़ दो आप प्रयात्न करो लोग कल्यान का काम भी करो धन का उपारजन करना ही चाहिए मगर इतना धन की जो वासना है धन के पीछे प्रभू को याद न करना लोग मुझे पुछते गुरु जी क्या बात करते सुब से साम इतना काम धन्दा रहता है तो हम ध्यान नहीं कर पाते है उसी को प्रभू बोलता है वैरागिलाओ थोड़ा सा वैरागिलाओ ये बात प्रभू ने बताई अभी दुसरी बात है दुसरा प्रस्ना है उसका वेद का वाक्य है इशाव वास्यम एदम सर्वम यत किंचित जगत्याम जगत्य यही बात इसा है कि परमेश्वर अनु रे अनु भरून राहिला है परमात्मा कणकण में है तो वो कणकण में है तो जैसे एक गन्ने का जैसे हम जूस पीते हैं रस होता है ऐसे ही ब्रह्म रस जो है वो पीना चाहिए प्रभू बताते हैं बाबा बताते हैं गणेश पूरी वाले नित्यनन बाबा ने बताया कि आपको वो रस पिना है राम रस ऐसो है मेरे भाई राम रस ऐसो है मेरे भाई मेठा मेठा सब कोई पीवे कड़वा पीवे ना कोई एक बार जो कड़वा पीवे सबसे मेठा होई राम रस ऐसो है मेरे भाई बजन आगे है मैं आपको बता द्रूव ने पिया प्रहलाज ने पिया और पिया रवीदासा आप भी पी रहे हैं यह जो आप जिसे पीने का मतले ऐसा नहीं मुख से पीना है कान से भी यह इंद्रिया है तो द्रूव ने पिया प्रहलाज ने पिया और कौन पिया है और पिया रवी दासा और मैं और जोड़ देता हूँ और पिया यूटूब वीवर ये जो यूटूब के वीवर है वो भी रामरस पी रहे आप भी रामरस पी रहे दास कभीरा बर बर पिया और पिया निकिया इसलिए लोग मुझे पूछते हैं कि गुरुजी कब वीडियो डाल रहे है कब वीडियो डाल रहे हैं जिसे ही वीडियो आते हैं तो ऐसे मैं देखता हूं कि जिसे मैं वीडियो रखता हूं तो ऐसे जो वियर लोग है वो देखते हैं वो प्यासे हैं रामरस के प्यासे हैं तो बाबा ने जो बताया कि ब्रह्मरस वो ब्रह्मरस आप पी रहे हैं ऐसे मत समझों कि आप ये ग्यान से ये ग्यान से आपका ग्यान बढ़ नहीं रहे आपका जो तुपति yapıyor आत्मा की आपको तुपती हो रहे है है तो बाबा ने जो बताया मैं आपसे बता रहा हूँ आपका शुब हो, कल्यान हो मंगल हो, आनन में रहो मोज मेरो हर आल में खुश रो enjoy every moment of the life may God bless you